दोस्तों अगर आपका भी किचन रहता है बिखरा और गंदा तो इन 10 टिप्स की मदद ले हाईजीन के साथ सेहत भी रहेगी दुरुस्त कई बार काम की विस्ता के कारण लोग अपने किचन की साफ सफाई नियमित रूप से नहीं कर पाते और ना ही उसे विवस्तित धंग से रख पाते हैं ऐसे में किचन बहुत बिखरा गंदा सा नजर आता है परेशान ना हूँ यहां कुछ आसान से टिप्स बता रहे हैं जिनकी हेल्प से आप रसोई घर को हर दम क्लीन बनाए रख सकते हैं घर का सबसे महतपूर एरिया होता है आपका किचन यह जितना साफ सुत्रा होगा खाना बनाने में भी उतना ही जादा मज़ा आएगा हाला कि रोज की भागदोर भरी जिन्दिगी में घर की हर कोने को साफ और मै नहीं हो पाता है सुभा ओफिस जाने के चक्कर में किचन में नास्ता खाना बनाने के समय हर कुछ अस्त व्यस्त गंदा पड़ा रह जाता है अनहाईजीनिक किचन बीमारियों का कारण बन सकता है जिस तरह से आप सब्दा में कमरों डाइनिंग हॉल लिविंग एरिया आप सुत्रा बनाई रखें खाना बनाते समय तेल धुए से कैबिनेट ड्रॉर आधी चिपचिपे हो जाते हैं किचन स्लैब सिंग आधी को साफ ना करें तो उसमें हानिकारक वैक्टीरिया पनब सकते हैं अक्सर लोगों को किचन साफ करना आफत और आलस वाला काम लगता ह है परेशान ना हूँ हम आपको कुछ बेहद ही आसान टिप्स बता रहे हैं जिससे आप कुछ ही मिनट में अपने किचन को चमका सकेंगे तो नमबर वन टिप्स है हमारा आप चाहें खुद से बरतन साफ करते हैं या मेड करती हो उससे साफ करते ही बरतनों का धेर एक के ना कर दें बहतर है कि उसी समय आप वर्तनों को सही जगह पर विवस्तित तरीके से रखते चले जाएं इससे स्लेब पर वर्तनों का पहाड जमा नहीं होगा आप आराम से खाना पका सके नमर टू टिप से हमारा यदि आप सबजी काटते हैं तो वहां पहले से ही एक बाउल य ही सबजी के छिलके पड़े नहीं रहेंगे इस तरह से आपका किचन साफ और मैनेज रहेगा किचन साफ होता है तो सुकून से खाना बनाने में भी मज़ा आता है नमर थी टिप से हमारा मसालों के डिब्बों शीशे के कप प्लेट बाउल ग्लास आदी रखने के लिए बनाने के लिए जो भी मसाले का डिब्बा निकाले उसी स्लेब पर रखने की बजाए तभी कैबिनेट में रख दे नमर फो टिप से हमारा सबजी या कोई भी खाना बनाते समय तेल के चीटे धुआ सीधा कैबिनेट की लकड़ी दिवारों पर लगे मारवल पर पढ़ते है ऐसे में इन्हें तभी पोछा ना जाए तो ये कुछ ही दिनों में चिपचिपे हो जाते हैं और दाग लगने पर देखने में भी गंदे भी लगते हैं नमर फाइब टिप से हमारा अवन को भी रेगुलर साफ करें कई बार खाना बनाते समय या गर्म करते समय ये गंदे हो जाते हैं इसमें कई बार खाना पकाते समय गिर जाता है और पोछा ना जाए तो अवन से बदबू भी आने लगती है ऐसे में चावल, सबजी, दाल या नॉन वेज आप भी अवन में बनाए उसे तभी साफ कर दें नमर सिक्स टिप से हमारा कुछ लोगों का किचन सिंग बहुत गंदा रहता है उसमें चिकनाई और जाली में चीजें फसी रहती है इससे बदबू आने लगती है बैतर है कि बरतन साफ करते ही सिंग में फसे कच करें ताकि वेक्टिरिया और बदबू दूर रहे नमर सेविन टिप से हमारा सिंग कई बार बहुत अधिक चिपचिपा हो जाता है इसे आप साफ करने के लिए गर्म पानी का यूज कर सकते हैं साथ ही वाइट विनेगर डालने से भी सिंग आसानी से क्लीन हो जाता है फिर आप बेकिंग सोडा डाल कर इसे साफ करें सिंग चमक उठेगा और बदबू भी नहीं आएगी नमर एट टिप से हमारा किचन में कई बार लोग बिना काम की चीजों को भी भर कर रखे रहते हैं इससे भी किचन भरा भरा और गंदा नजर आता है आप बेकार के सामानों को बाहर कर दें जितनी चीजें यूज की हैं वही रखें फिर देखें कैसे आपका किचन बेवस्तित और साफ नजर आता है नमर नाइन टिप से हमारा किचन काइबनेट को साफ करना है तो आप लिक्ट सोप का इस्तेमाल करें पानी में वाइट बेनेगर डाल कर भी इसे की बार कैबनेट को जरूर पोच लें नमर 10 टिप से हमारा दिन सप्ता महीने और साल के अनुसार किचन की चीजों को साफ करने की लिस्ट बना लें इस लिस्ट को आप किचन में टांग दें ताकि आपकी नजर पढ़ती रहे और आप विक्स डे पर उस चीज की सफाई कर द आए जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए है तो प्ली इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बूले मैं इसी तरीकी की नई नई टिप्स आपके साथ शेयर करती रहूंगी तब तक के लिए धन्यवाद